मित्रो सनातन धर्म के कई ग्रंथों में जनम और मृत्यू से जूड़ी कथाओं का वर्णन किया गया है प्रंतु गरुड पुरान ही एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें मनुश्य के जनम से लेकर मृत्यू तक के समय काल को विस्तार से बताया गया है यह है अक्सर ही देखने को मिलता है कि जब कोई मनुश्य मृत्यू को प्राप्त होता है तब लोग कहते हैं कि भगवान उस आत्मा को अपने चड़नों में स्थान दे अर्थार्थ उसे स्वरग में स्थान मिले लेकिन यह बात भी सच है कि किसी के कहने या प्रातना करने मात्र से किसी मृत आत्मा को स्वर्ग में जगा नहीं मिलती बलकि उसके द्वारा किये गे कर्मों के अनुसार उन्हें स्वर्ग या नर्क में भेजा जाता है नमस्कार मित्रों आपका ग्यानवीला यूट्यूब चैनल में स्वागत है गरुड पुरान के धरमकांड अध्याय के प्रेत कल्प भाग में मृत्यू के बाद मृत आत्मा के साथ होने वाले सभी कारों का वर्णन किया गया है इसी भाग में पक्षी राज गरुड के पूछने पर भगवान श्री हरी विश्नुजी मृत्यू के पश्चात कैसी आत्मा को कहा जगा मिलेगी इसके बारे में बताते हैं गरुड पुरान के अनुसार जो मनुश्य जीवित रहते हुए गलत कारे करता है या फिर दुष्ट होता है वह नर्क में जाता है और जो लोग अच्छे कर्म करते हैं वह स्वर्ग में जाते हैं स्वर्ग जिसे देवताओं का स्थान माना जाता है, जो बुरे कर्म करता है, उसे नर्क में ले जाकर बूरी तरीके से डंडित किया जाता है, जबकि अच्छे कर्म करने वाले व्यक्ति को स्वर्ग में सभी तरह की सुवधाय उपलब्द की जाती है। बगवान विश्णु बताते हैं कि जिन आत्माओं को स्वर्ग में स्थान मिलता है उन्हें यमराज स्वायम अपने भवन से स्वर्ग के द्वार तक छोड़ने आते हैं जहां अपसराय उनका स्वागत करती हैं यह वह लोग होते हैं जो दूसरों के बारे में सोचते हैं दूत उन्हें कई तना की यातनाई देते हैं जो लोग समाज के लिए कुए तलाब मंदिर मार्ग आधी का निर्मान करते हैं उन्हें भी मृत्तु के बाद स्वर्ग में प्राप्ति होती हैं गरुड पुरान में आगे विश्णु जी बताते हैं जो मनुष्य इस्त्रियों का समन करता है कन्या को बोज नहीं बलकि देवी लक्ष्मी का रूप मानता है आतमहतेया जैसे प्रकर्ति के वरुद कदम नहीं उठाता बलकि प्राकर्ति के दवारा निष्चित जीवन चक्रों को पूरा कर मृत्य को प्राप्त होता है उसे भी मृत्य के बाद स्वर्ग की ही प्राप्ति होती है इसके अलावा गर्लू पुरान में भगवान विश्णू ने यह भी बताया है कि जो मनुश्य जीवित रहते हुए अपनी आये का निश्चिद हिस्सा दूसरों पर खर्च करके मदद करता है या जो ब्रामन सादू संतों को दान करता है वह मृत्त्यू के पसचाल बिना किसी रुकावट के स्वर्ग में पहुँचता है और जो जीवन भर गीता का पाट करवाता है या फिर खुद करता है और तो और धरम करम पूझा पाट भगवान के भजन में संगलन रहता है उसे भी स्वर्ग की प्राप्ति होती है दूसरी और जो व्यक्ति पूझा की जगाओं को नीची नजर से देखता है वेद और पुरान को छोटा समझता है अच्छे लोगों को धोका देना और किसी को अभार व्यक्त करने की बजाए उसे अब शब्द बोलता है वह व्यक्ति नर्क में जाता है जैसा कि हमने महाभारत में देखा है पती महिला की हत्या करना भी महापाप होता है क्योंकि उसके अंदर भी एक जान होती है जो लोग जुरूरत मंदों और गरीबों की मदद नहीं करते उन्हें भगवान सीधा नर्क में डालते हैं कमजोर को सजा देने वालों को भी स्वर्ग नहीं मिलता अपने सुख के कर चैनल सब्सक्राइब जुरूर करें और यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद